हेलो दोस्तों, मैं हूं टिसू और आप सभी का स्वागत है Tisoo Kitchen में। दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने गिलोय का काढ़ा और साथ में गिलोय का चूर्ण कैसे बनाएं इसका प्रॉपर तरीका बताया था और इसके इस्तेमाल और फ़ायदे के बारे में भी उस वीडियो में हमने आपसे बात की थी। इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं गिलोय का टेबलेट कैसे बनाएं जिसे आप महीनों इस्तेमाल कर सकते हैं, उसकी सीक्रेट टेक्निक शेयर करेंगे। तो देर किस बात की, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पिछले वीडियो में जो हमने गिलोय का चूर्ण बनाया था वही गिलोय का चूर्ण यहाँ पे आप देख रहे हैं। तो इस चूर्ण को हम टैबलेट में कन्वर्ट करेंगे। इस वीडियो में हम इसी को दिखाने वाले हैं। और साथ में ये देखिए, यहाँ पे गिलोय का डंठल भी हमने रखा है ताकि आप जो है पहचान सके कि असली गिलोय कौन सा होता है। गिलोय के टैबलेट बनाने के लिए इस चूर्ण का डो हमें प्रिपेयर करना होगा। तो उसके लिए यहाँ पे हमने नॉर्मल पानी लिया है, बस इसे थोड़ा सा डालेंगे। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना डालना है और इसे जो पहले हल्के हल्के मिलाएंगे, जिस तरह हम आटा को गूंथते हैं ना, उसी तरह जो है हमें इसे गूंथना है। तो यहाँ पे हम हल्के हल्के पानी डाल के इस लकड़ी की मदद से इसे पहले अच्छे तरीके से मिला लेंगे और फिर हाथों की मदद से जो है इसे गूंथ लेंगे अच्छे तरीके से। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टाइम लगा है थोड़ा सा, तो मैंने स्पीड में दिखाया। और ये देखिए, ये बॉल तैयार हो गया है। इसे गूंथने में हमें जो है दो मिनट का समय लगा है। तो यहाँ पे टेबलेट बनाने के लिए हमने पतंजलि का ये टेबलेट रखा है, मेधावटी का। इसे हमने पूरा लेवलिंग को उखाड़ दिया है और इसी में जो है हम टेबलेट को बनाएंगे। तो करना क्या है कि थोड़ा थोड़ा हमें इसमें तोड़ के जो है इसे फिल करना है। आसान काम नहीं है, लेकिन बहुत ही परफेक्टली आपको जो है टेबलेट बन के आएगा। बस आपको स्क्रीन पे देखते जाना है कि हम जो है कैसे इसका टेबलेट प्रिपेयर करते हैं। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से सारे जो है गैप्स हैं उन्हें फिल कर ले। तो कुछ इस तरीके से हमने फिल कर लिया, लेकिन इसके ऊपर जो एक्स्ट्रा है उसे तो हमें हटाना होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं आगे पीछे कैसा है। तो चलिए चाकू की मदद से जो है इसे हम कटिंग करके हटा लेते हैं। यहाँ पे जो आप देख रहे हैं ना, इसकी जो थिकनेस है डो की वो काफ़ी करी है ताकि टेबलेट जो है उसका शेप परफेक्ट आए। यहाँ पे थिकनेस जो है आपको पतला बिल्कुल भी नहीं रखना है। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से हमने टेबलेट को जो है कटिंग कर लिया है, आप देख सकते हैं। अब इसे जो है हमें निकाल लेना है बहुत बारीकी से। यहाँ पे हमने एक टेबलेट को आपको निकाल के दिखाया, बाकी टेबलेट को भी इसी तरीके से निकाल लेंगे। टेबलेट गीला है, इसे सुखाने में जो है हमें दो से तीन दिन का वक्त लगेगा। तो सारे टेबलेट को निकाल लेते हैं इस फ्रेम से और इसे जो है हम सुखा लेंगे। तो कुछ इस प्रकार से हमने जो है सारे टेबलेट को निकाल लिया और सुखाएंगे तो बाद में, बस आपको यहाँ पे हमने दिखाने के लिए ये दिखाया है। तो इसी तरीके से जो है आप गिलोय का टेबलेट बनाएं और इसे जो है महीनों स्टोर करें और आप इसे सेवन करें। सुबह दो टेबलेट खाली पेट आप पानी के साथ पिए तो अच्छा होगा, बहुत फ़ायदा करेगा, इम्यूनिटी को बूस्ट करेगा। तो कैसी लगी यह वीडियो मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को यहाँ तक देख लिए तो लाइक और शेयर करके हमें सपोर्ट करना ना भूलें, क्योंकि ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हम लोगों के इम्यूनिटी के लिए जो है बहुत हेल्पफुल होगा। इस वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पे नए आ रहे हैं तो चैनल को Subscribe करें, notification bell icon all press कर लें। हम आपसे मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, हो सकता है एक नई रेसिपी के साथ।